Hello dear students, बात करते हैं advocate बनने के steps के बारे में सबसे पहले आपको LLB की डिग्री लेनी होगी, यह LLB, 3 years वाली LLB भी हो सकती है या फिर 5 years वाली BA LLB या BCOM LLB, LLB की डिग्री प्राप्त करने के बाद आपको सबसे पहले किसी भी state की bar council में खुद को as an advocate registered कराना होगा, फिर state bar council से आपको एक certificate मिलेगा जो 2 साल के लिए valid होगा, इस 2 साल के period के अंदर ही आपको AIBE का exam clear करना होगा, all India bar exam को clear करना होगा, उसके बाद आपको जब वो exam पास कर लेंगे फिर आपको COP के लिए apply करना होगा, COP यानि की certificate of practice, जैसे ही आप COP प्राप्त कर लेते हैं, COP प्राप्त कर करने के लिए eligible हो जाते हैं, तो आईए legal success low classes के साथ मिलकर तयारी कीजिए EIB 19 और 20 की